नमस्कार, आप सबका स्वागत है Mom's रेसिपी बाय Kiran में। आज मैं बनाने जा रही हूँ Chicken Biryani Recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी इसमें इसमें हमने बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल किया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने छः बड़े साइज़ के प्याज को इस तरीके से स्लाइस कट कर लिया है। हमें इस तरीके से स्लाइस कट करना है पतला पतला। और हमें खड़े मसालों में दो तेज़ पत्ता चाहिए, आठ से दस लौंग चाहिए। यहाँ दूध में मैंने फ़ूड कलर को मिक्स करके रख, मिक्स करके रखा है। आप चाहो तो पानी में भी फ़ूड कलर को डाल सकते हो, ये ऑप्शनल है, दूध में डाल सकते हो तो दूध से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक बड़ा चम्मच मैंने जीरा लिया है, घी लिया है। आप घी नहीं चाहते हो तो आप रिफाइन में भी बना सकते हो। यहाँ मैंने हाफ़ कप दही लिया है, फेंट के हमें दही रखना है। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, हमें तीन से चार चम्मच चाहिए होगा। ये टू एंड हाफ कप यानी ढाई कप मैंने बासमती राइस लिया। इसे मैंने पाँच से छः पानी से अच्छे से धोकर आधा घंटा के लिए पानी में भिगो कर रखा है। चावल को भिगो कर आधा घंटा हमें रखना बहुत ज़रूरी है। इससे चावल बहुत जल्दी पकते हैं और बहुत खिले खिले बनते हैं। इसे हमें आधा से एक घंटा तक हमें भिगो कर रखना है, कम से कम आधा घंटा तो रखना ही है। और यहाँ मैंने शाही बिरयानी मसाला का इस्तेमाल किया है। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है, ये किसी भी किराने की दुकान में आपको आसानी से मिल जाएगी। इससे आज हम लोग Chicken Biryani की रेसिपी बनाएंगे। चिकन को मैंने चार सौ ग्राम धो के अच्छे से रखा है। लास्ट में लेयरिंग के टाइम पर हमें एक नींबू चाहिए होगा, पुदीना और धनिया चाहिए होगा उसे, और एक मिर्ची चाहिए होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, इसे बनाना शुरू करते हैं। इस तरीके से दही को हमें अच्छे से, हाफ कप दही है, इसे अच्छे से मैंने फेंट लिया है। तो सबसे पहले हमें चावल को बॉईल करना है। तो चावल को बॉईल करने के लिए मैंने पानी बिठा दिया है। इसमें हमें दो तेज़ पत्ता, आठ से दस लौंग और एक बड़ा चम्मच जीरा डाल के, जीरा डालना है एक बड़ा चम्मच, जो नॉर्मल जीरा हम लोग किचन में यूज़ करते हैं, और एक और स्वाद अनुसार नमक डाल के इस पानी को हमें ढककर छोड़ देना है। जब तक पानी बॉईल होगा तब तक हम लोग प्याज को फ्राई कर लेंगे। जो छः प्याज को हमने स्लाइस कट कर करके रखा है। यहाँ मैंने घी और रिफाइन दोनों का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो सिर्फ रिफाइन या सिर्फ घी में घी में बना सकते हो। जब तेल गर्म हो गया तो मैंने इसमें प्याज डाल दिया है। प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है। प्याज को बिल्कुल भी हाई आंच में नहीं फ्राई फ्राई करना है। प्याज अपना टाइम लेगा, ये अपना पाँच से दस मिनट टाइम लेता है अच्छे से दस मिनट तक, जब तक प्याज फ्राई हो रहा है। इधर हम मैंने चावल में जो एक्सेस पानी था उसे निकाल दिया है। जब पानी हमारा बॉयल हो चुका है, चावल को हम लोग इसमें डाल देंगे। सभी चावल को अच्छे से इसमें डाल देंगे। चावल को इसमें मैंने अच्छे से डाल दिया है और इस घड़ी देखकर इस टाइम पर गैस के फ्लेम को एकदम हाई कर देना है और घड़ी देखकर पाँच मिनट के लिए हमें चावल को सिर्फ बॉईल करना है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए। तो चावल को हमें सिर्फ वन थर्ड ही पकाना है।
सेवेंटी टू एटी परसेंट। देखिए मैं चावल को दिखा रही हूँ, जब इस तरीके से पाँच मिनट में ये इस तरीके से हो जाएगा तो हमें चावल को अच्छे से छान लेना है, मतलब इसका माड़ हमें निकाल देना है, इसके एक्सेस पानी को निकाल देना है और चावल को फैलाकर हमें ट्रे में या बड़े से बर्तन में रख देना है। गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके चावल को अच्छे से छान लिया है मैंने और इसे ट्रे में और एक बड़े से बर्तन में इसे निकाल लिया है ताकि चावल खिले खिले रहे, एक दूसरे से चिपके ना, और लास्ट में लेयरिंग के टाइम ये एकदम अच्छे से कुक हो जाएगा, जो जो और टेन परसेंट कुक होना है। इधर हमारा प्याज भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। इस तरीके से मैंने फ्राई प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है। आधा प्याज को हम लोग एक प्लेट में निकाल लेंगे और आधे को कढ़ाई में ही छोड़ देंगे और इसमें हम लोग चिकन डालेंगे। आधा प्याज हमने प्लेट में निकाल लिया है और आधा प्याज में हमने चिकन डाल दिया है। चिकन को अच्छे से दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। चिकन को भूनने में हमें बहुत ज़्यादा, पकाने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चिकन बहुत जल्दी से पक जाते हैं। एक दो मिनट के बाद हम लोग इसमें मसाला डालेंगे। देखिए ये फ्राई किए हुए प्याज को मैं दिखा रही हूँ कितना क्रंची दिख रहा है और ये बिल्कुल भी जलाना नहीं है, बहुत अच्छे से हमें फ्राई करना है। इधर दो से तीन मिनट हो गए हैं चिकन को, अब हम लोग भूनने हुए, अब हम लोग इसमें तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छे से भूनना है हमें, ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन मिट जाए। इसे पाँच से दस मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पर हमें अच्छे से चिकन के साथ मसालों को भूनना है। इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब हम लोग इसमें धन, अब हम लोग इसमें हल्दी का पाउडर एक छोटी चम्मच डालेंगे और एक छोटी चम्मच हम लोग मिर्ची पाउडर डालेंगे। इससे चिकन का कलर बहुत ही अच्छा सा आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे ढक के पकाना है। मैंने पहले भी बताया, जब भी हम लोग मसाला भूनते हैं तो हमें मसालों को ढककर पकाना चाहिए, इससे स्वाद बरकरार रहता है, बहुत अच्छा सा स्वाद आता है। अब हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे चिकन में और ये फ्राई किए हुए अनियंस को आधा हिस्सा हम लोग दही में डाल देंगे, मतलब चूर करके हाथों से इसे क्रश करके हम लोग को दही में मिक्स करना है। आधे प्याज को हमें रखना है लास्ट के लेयरिंग के लिए। आधे प्याज को मैं इसमें डाल रही हूँ दही में, हाथों से क्रश करके। आप चाहो तो इसे ग्राइंडिंग भी कर सकते हो। अब हम लोग चिकन में बिरयानी मसाला डालेंगे तीन बड़े चम्मच। आप चम्मच से डालना शाही बिरयानी मसाला, ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। इसे चिकन में अच्छे से मिक्स करना है। अब हम लोगों को इसमें दही डाल देना है। दही डालने के टाइम गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देना है और चिकन में अच्छे से दही को मिक्स करना है एक दो मिनट तक। जब दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा चिकन में तो गैस के फ्लेम को मिक्स हो चुका है अच्छे से दही। अब हम लोग गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और चिकन में चिकन को दही के साथ अच्छे से भूनेंगे।
देखिए, चिकन में दही डालने के बाद तेल ये आसान अपने आप छोड़ देता है। इसे हमें एक दो मिनट तक अच्छे से भूनना है। अब हम लोग इसको इसको एक मिनट के लिए ढक देंगे। जब हम लोग ढक्कन खोलेंगे तो इसमें लास्ट में हम लोग गरम मसाला पाउडर मैं डालूँगी, होममेड है, आप चाहो तो बाहर का भी डाल सकते हो, इससे चिकन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम लोग गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, चिकन हमारा रेडी है। अब हम लोग लेयरिंग करेंगे। लेयरिंग के लिए मैंने एक बड़ा सा बर्तन लिया है, उसमें सभी चिकन को एक साथ डाल देंगे। अभी गैस का फ्लेम ऑफ़ है, मैंने यहाँ बर्तन रखा है, इसमें सभी चिकन को हम लोग डाल देंगे एक साथ। मैं सिंपली लेयरिंग करती हूँ, सभी चिकन को एक साथ डाल देती हूँ, फिर सभी चावल को एक साथ हमें डाल देना है। सभी चावल को मैंने डाल दिया है अच्छे से एक साथ। अब हम लोग इसके ऊपर फ्राई किए हुए प्याज को डालेंगे। अच्छे से इसे हमें सजाना है, लेयरिंग करना है अच्छे से। प्याज को हमें फ्राई किए हुए प्याज को इसमें अच्छे से फैलाकर डालना है। अच्छे से इसे हमें चावल के ऊपर फैलाना है। अब कटे हुए हरा धनिया को इसमें मैं डालूँगी। अच्छे से फैलाना है चारों तरफ़ चावल के कटे हुए हरे धनिया को। अब हम लोग कटा हुआ पुदीना को इसके ऊपर डालेंगे। अच्छे से चारों तरफ़ फैलाकर। आप चाहो तो पत्ता भी ऐसे ही डाल सकते हो। प्लीज़ पुदीना को स्किप मत करना, इससे बिरयानी का फ्लेवर बहुत ही यमी आता है। अब हम लोग फूड कलर डालेंगे। यहाँ मैंने दूध में फूड कलर रखा था, उसे मैं डाल रही हूँ। आप चाहो तो सिंपली पानी में भी डाल के डाल सकते हो। ये एक नींबू था, उसे हमें मोटा कट करना है। प्लीज़ पतला स्लाइस कट मत करना, इसे कड़वाहट आ जाती है नींबू की बिरयानी में। तो मैंने यहाँ मोटा मोटा कट करके रखा है और यहाँ दो मिर्ची को मैंने अच्छे से चॉप करके लंबा लंबा इसमें मैंने सजा दिया। इससे बिरयानी बहुत अच्छा दिखता है। अब हम लोग आधा नींबू को अच्छे से निचोड़ के इसका रस को बिरयानी के ऊपर डालेंगे और इसे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढककर, मीडियम फ्लेम पर, अभी हम लोग गैस के फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक बिरयानी को हम लोग कुक करेंगे और साइड में हम लोग तवा को एक गर्म करके रखेंगे। इसके ऊपर भारी सा कुछ रख देना है ताकि अंदर सा, अंदर में जो भाप बने वो बाहर ना निकल सके। दो मिनट जब हो जाएगा तो बिरयानी के बर्तन को हम लोग एक तवा के ऊपर रख देंगे। तवा के ऊपर मीडियम फ्लेम पर हमें ट्वेंटी मिनट तक हमें इसे दम देना है। इसे ट्वेंटी मिनट तक दम देने के बाद हमें पाँच मिनट छोड़ देना है, गैस ऑफ़ कर देना है। और जब हम लोग बिरयानी के बर्तन को खोलेंगे तो ये इस तरीके से दिखेंगे। इसका नींबू हमें साइड रख देना है, नींबू मिर्ची को, और हमें नीचे से ऊपर की ओर इस मिक्स करना है इसे हमें अच्छे से हल्के हाथों से, ताकि चावल टूटे ना और ये चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरीके से हमने 22 मिनट तक के लिए बिरयानी को दम दिया था। दो मिनट के लिए ऐसी मीडियम फ्लेम पर हमने रखा था। फिर दो मिनट हो जाने के बाद हमने गर्म तवा पर ट्वेंटी मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हमने दम दिया था। ट्वेंटी मिनट हो जाने के बाद गैस के फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है और पाँच मिनट बर्तन को उसी पे छोड़ देना है और पाँच मिनट बाद हम जब हम लोग ढक्कन खोलेंगे तो हमें इसे अच्छे से नीचे से ऊपर की ओर चिकन और चावल को मिक्स कर देना। इस तरीके से हमारा बिरयानी तैयार है। देखिए कितना यमी सा मैंने इसे इस प्लेट में सर्व किया है, कितना यमी दिख रहा है। बिल्कुल कम मसालों में हमने इस बिरयानी को तैयार किया है। आप भी इसे ट्राई करो और कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। आप इसे सिंपली दही रायता के साथ खा सकते हो, बहुत ही यमी सी रेसिपी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye.